टेंपल ऑफ डेमोक्रेसी में आपका स्वागत। गणतंत्र के सुनहरे नजारे, जहां देखो वहां अमृतकाल। Congress की तरफ से नारेबाजी, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, JPC जांच होने दो। उधर बीजेपी ने किया पलट के वार, Adani पर कुछ ना बोले हम, पहले rahul gandhi माफी मांगो, दिखाओ गम। पार्लियामेंट में मचा है शोर, Adani पर है पूरा जोर। सरकार ने कहा यह तीखा वार नहीं, इंडिया पर प्रहार है। देखो देश में चल रहा ये कैसा शो है, कहने वाले तो कह रहे हैं ये बीजेपी का Bofors है। पिछले कुछ दिनों से संसद में जो कुछ चल रहा है वो काफी दिलचस्प रहा है। वैसे तो संसद में जो चल रहा है उसके चक्कर में संसद ही नहीं चल पा रही है, लेकिन कोई नहीं। पार्लियामेंट का जितना सेशन टीवी पर म्यूट होने से बच गया, उसे देखकर तो यही समझ में आ रहा है कि सारा का सारा ऑपोजिशन Adani मामले में JPC यानी joint parliamentary committee की मांग कर रहा है और सारे पार्लियामेंट में modani modani के नारे लग रहे हैं। पर सरकार एक तरफ कह रही है कि आहा ये सब फालतू की बातें हैं, कोई कोई स्कैम वैम नहीं है, सब चंगासी है, देखो सेबी इन्वॉल्व्ड है, सुप्रीम कोर्ट इंक्वायरी कर रही है, आप क्रोनोलॉजी फॉलो करो, ऐसे थोड़ी ना मांग कर सकते हो। और ये ये टू मच डेमोक्रेसी का प्रदर्शन अच्छी बात नहीं है। लेकिन rahul gandhi को कौन समझाए ये सारी बातें? Hindenburg खुलासे के बाद उन्होंने तो खुले सदन में Modi और Adani के संबंधों के बारे में तीखी टिप्पणी की, सीधे सवाल पूछ डाले, एजेंसीज की मिसयूज की बात भी कही। उफ, टू मच एग्रेशन।
कि Adani जी का जो नेटवर्थ है 2014 से लेकर 2022 तक ये 8 बिलियन डॉलर से 140 बिलियन डॉलर कैसे हो गया? और सबसे जरूरी सवाल, इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है?
नतीजा क्या हुआ? इन सवालों के जवाब देना तो दूर, rahul gandhi के 18 स्टेटमेंट्स को पार्लियामेंट्री रिकॉर्ड से एक्सपंज कर दिए गए, यानी कंट्रोल ऑल्ट डेल, ना रहेगा रिकॉर्ड ना बजेगी राहुल की बांसुरी। इससे ठीक कुछ दिन बाद एक सूरत कोर्ट ने rahul gandhi को एक डेफेमेशन केस में फैसला सुनाया और ठीक 2 साल के लिए सजा सुनाई गई फॉर डेफेमेशन। इस पर हमने खैर पूरा का पूरा एपिसोड बना के दिया है, उसको देख लीजिएगा। अब क्रोनोलॉजी समझिए। पार्लियामेंट से डिस्क्वालीफाई होने के लिए 2 साल की सजा मिनिमम होती है, जो कि राहुल को इत्तेफाकन सुनाई गई उनके modi Adani स्पीच के इत्तेफाकन कुछ ही दिन बाद, और उसी के कुछ ही घंटों के अंदर उनकी एमपी सीट भी गई और उसी के कुछ दिनों बाद उनके एमपी वाला बंगला भी गया। टू मच डेमोक्रेसी का तो पता नहीं, लेकिन टू मच इत्तेफाक हैपनिंग इन दिस नेशन साहब माया है। लेकिन सस्पेंड होने के बाद भी rahul gandhi ने Adani वाली जिद नहीं छोड़ी और इसके पीछे एक बड़ी वजह है।
सवाल पूछना मैं बंद नहीं करूंगा।
narendra modi जी का Adani के साथ क्या रिश्ता है और बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं? मैं पूछता जाऊंगा, मुझे कोई डर नहीं लगता।
हालांकि अब डेफेमेशन केस में उन्हें बेल मिल गई है, लेकिन राहुल अभी रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। modani modani modani, पार्लियामेंट में नहीं तो वीडियो बनाकर इंटरनेट पर modani modani यूट्यूबर बन जाएंगे rahul gandhi.
कितनी विदेश यात्राओं में Adani जी पीएम के साथ गए? कितने देशों में पीएम के ऑफिशियल टूर के बाद Adani जी वहां गए? और कितने देशों में पीएम जाने के बाद वहां Adani जी ने बिजनेस डील साइन की?
अब सवाल उठता है कि जब सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजेस का पैनल Adani मामले को खुद स्टडी कर रही है, उस पर इंक्वायरी कर रही है, सेबी ने भी कह दिया है कि वो भी इन्वॉल्व हो रही है, देख रही है कि कहीं पैसे का आदान प्रदान गलत तो नहीं हुआ है, तो फिर ये ऑपोजिशन वालों को
क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
तकलीफ ये हो रही है कि पिछले नौ सालों में Congress Modi के करप्शन फ्री, दाग फ्री रेप्यूटेशन पर कोई खासा घाव नहीं कर पाई है। एक टाइम पर प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की भी रेप्यूटेशन ऐसी ही थी, काफी स्पॉटलेस। उससे पहले राजीव गांधी की reputation young, dynamic, clean, new India image politician वाली रेप्यूटेशन थी। Congress को यह मालूम है कि छवि बिगड़ने में देर नहीं लगती है। Bofors का इल्जाम, और मैं सिर्फ बोल रहा हूं इल्जाम ने Congress की नींव हिला के रख दी थी। सत्ता से हाथ धोना पड़ा था उनको। आज भी Bofors के ताने सुनने पड़ते हैं Congress को। क्या अब Congress वही काम बीजेपी के साथ करने की कोशिश कर रही है? क्या वो Adani, आई मीन modani को बीजेपी का Bofors बनाने की कोशिश कर रही है? अगर हां, तो क्या ऐसा हो सकता है? कोर्ट क्या कहती है, कोर्ट इंडिक्ट करती है नहीं करती है, उतना जरूरी नहीं है पॉलिटिक्स में। लोग क्या सोचते हैं, परसेप्शन क्या बनता है, यही है पॉलिटिक्स। क्या बीजेपी modani के टैग से भाग रही है? क्या ये एक नाम है जिससे पूरी party ऐसे तिलमिला उठती है? बीजेपी सिर्फ इस विषय में फुल बैलिस्टिक मोड पर क्यों चले जाती है? इसको दबाने की कोशिश क्यों कर रही है? क्या modani बीजेपी का वीक स्पॉट है जो Congress एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रही है? जानते हैं आज के एपिसोड में।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
अगर एक आम नागरिक से आप आज Bofors के बारे में पूछो तो वो भी बताएगा कि गांधी ने पैसा खाया था। फैक्ट तो यही है कि 25-30 साल इन्वेस्टिगेशन और कोर्ट कचहरी के बाद गांधी के खिलाफ कोर्ट में कुछ भी साबित नहीं हुआ। राजीव गांधी को उनके मृत्यु के बाद क्लीन चिट भी मिली कोर्ट से। लेकिन किकबैक्स तो हुए थे और उसको छिपाने की कोशिश भी हुई थी। सरकार में इसके बारे में लोगों को मालूम भी था और यह सब राजीव के कार्यकाल में हुआ था। और यह भी फैक्ट है कि इस पूरे Bofors कांड में मेन अक्यूज्ड क्वात्रोची सोनिया को जानते थे, उनके मित्र थे और काफी हद तक Bofors केस इसी मित्रता, इसी एसोसिएशन पर टिकी हुई थी। पॉलिटिक्स में अक्सर फैक्ट्स का ज्यादा नहीं, सिग्नलिंग, इंसिनुएशन का काम होता है। और जब तक फैक्ट्स सामने आते भी हैं, अरे तब तक सत्ता पलट चुकी होती है, मास्टर स्ट्रोक हो गया।
क्या आज Congress यही पासा मोदी और Adani के संबंधों के साथ खेल रही है? कोर्ट की बात नहीं है, एसोसिएशन की बात है। Adani के फॉरेन होल्डिंग्स, उनके शॉर्टकट्स पर सवाल उठाकर और मोदी और Adani के दोस्ती को हाईलाइट कर कर और मोस्ट इंपॉर्टेंटली JPC का डिमांड करके क्या बीजेपी को एक कॉर्नर में ढकेलने की कोशिश हो रही है? Hindenburg दुर्घटना के दो महीने बाद भी Adani के शेयर्स भारी घाटे में चल रहे हैं और अब भी Adani के आसपास बहुत सारे सवाल मंडरा रहे हैं। Adani के बारे में हमने the deshbhakt पर एक्सटेंसिव कवरेज की है, एपिसोड्स बनाया है, टाइम मिले तो देख लीजिएगा। हमारा तो मानना है साल का या पूरे दशक का सबसे बड़ा बिजनेस स्टोरी है और अगर Congress की चले तो ये पॉलिटिक्स की जगत में भी सबसे बड़ी स्टोरी इसको बना के रखेगी। Congress JPC को अच्छी तरीके से पहचानती है, इसके पीछे एक लंबी हिस्ट्री है क्यों पहचानती है, और बीजेपी Adani पर JPC से दूर भाग रही है, इसके पीछे भी एक लंबी लिस्ट है, वजहों की एक लंबी लिस्ट है। JPC दोनों हाउसेज यानी लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स की एक जॉइंट कमेटी होती है जिसको मेजॉरिटी वाली party का कोई लीडर ही लीड करता है और ऑब्वियसली इसमें उसी party के मेंबर्स के नंबर ज्यादा होंगे जो party के एमपी ज्यादा हैं, यानी रूलिंग party ही इसको कंट्रोल करेगी। पर इसमें ऑपोजिशन लीडर्स भी होते हैं और इस कमेटी के पास पूरे पूरे अधिकार होते हैं कि ये किसी भी कंसर्न डिपार्टमेंट इंडिविजुअल को चाहे तो उससे पूछताछ कर सकती है और अगर वो इंडिविजुअल या डिपार्टमेंट या बिजनेस इस कमेटी के सामने अपीयर नहीं होती है या जवाब नहीं देती है तो इसे कंटेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट माना जाता है। तो आप सोच सकते हैं कि ऐसी कमेटी में जिसमें majority of members ruling party के होंगे तो इस कमेटी के डिसीजंस भी भाई उन्हीं का कंट्रोल होगा। वेल, बात तो सही है क्योंकि अभी तक जब भी JPC फॉर्म हुई है डिसीजंस रूलिंग party के फेवर में गई हैं। टेक्निकली तो यही बात सही है, लेकिन जो पॉलिटिक्स है ना वो डेटा नहीं परसेप्शन पर चलती है और कभी-कभी लक पर भी चलती है। JPC का ट्रैक रिकॉर्ड अगर आप देखें तो रूलिंग पार्टीज के लिए ये बहुत सूटेबल नहीं रही है। जब जब JPC बनाई गई है रूलिंग party को सत्ता से हाथ धोना पड़ा है, ऑलमोस्ट ऑलवेज। JPC के वजह से नहीं, पॉलिटिक्स की वजह से हो सकता है, किसी और वजह से हो सकता है, लेकिन एक ट्रेंड सा तो बन गया है। सबसे पहले JPC का फॉर्मुलेशन हुआ था साल 1987 में प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी के एलेजेड bofors स्कैंडल में इन्वॉल्वमेंट की वजह से। ये वो एलेजेड स्कैम है जिसमें आज तक कुछ प्रूफ तो नहीं हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने भी इस केस को बंद कर दिया, राजीव गांधी को क्लीन चिट भी मिल गया, फिर भी इस स्कैम से Congress पर इतनी बुरी तरीके से छींटे पड़े, मिस्टर क्लीन राजीव गांधी की जो पॉलिटिकल छवि थी एकदम उसका सर्वनाश हो गया। एक बहुत गहरा घाव लगा Congress को और राजीव गांधी को इसी bofors के चलते, और इसके चलते 1989 इलेक्शंस में Congress को बुरी तरीके से हार का सामना भी करना पड़ा क्योंकि ये करप्ट party बनकर Congress party सामने आई, विपक्ष ने भी उसको ऐसे दर्शाया। अब हमारे देश में स्कैम्स तो बहुत हुए हैं, Vijay Mallya, Nirav Modi, 2G, CWC, Colgate, Harshad Mehta, Telgi, Satyam, IPL. अब इन सारे स्कैम्स के बारे में मैं अगर अलग-अलग एपिसोड बनाऊं ये थोड़ा मुश्किल है, थोड़ी एनकरेजमेंट चाहिए होगी ना। जैसे अगर इस महीने आप देशभक्त फैमिली को एक थ्री मिलियन का परिवार बना देते हो तो कुछ प्रेरणा मिलेगी। लेकिन इन सारे स्कैम्स के बारे में आप एक ही जगह Kuku FM पर इनके बारे में आप सुन सकते हैं वाया एन ऑडियो बुक जिसका टाइटल है इंडियाज बिगेस्ट स्कैम्स। और यही किताब नहीं, आप Kuku FM पे दस हजार से ज्यादा ऑडियो टाइटल्स एक्सेस कर सकते हैं। हिंदी, इंग्लिश के अलावा कई रीजनल लैंग्वेजेस में आपको ऑडियो बुक्स यहां मिल जाएंगे। और क्योंकि इस महीने हम देशभक्त को तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स की एक फैमिली बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो Kuku FM दे रहा है आपको एक Special Offer. अगर नीचे दिए गए लिंक से आप Kuku FM Download करते हो और कूपन कोड यूज करते हो DB3M माने देशभक्त थ्री मिलियन, तो आपको Kuku FM का फर्स्ट मंथ Subscription मिलता है only at rupees one instead of ninety nine rupees. लेकिन ये offer only valid for the first two thousand users है, तो अगर आपने बेल आइकॉन दबाया है, पहले आए हो, तो आप मुनाफे में रहोगे। लेकिन इस ऑडियो बुक में जो सारे स्कैम्स हैं उसका बाप है द bofors scam, जिसने पूरे देश को हिला दिया था। 18 मार्च 1986 इंडिया ने करीबन 1500 करोड़ का एक डील साइन किया with Swedish arms manufacturer A B Bofors, जो कि इंडियन आर्मी को सप्लाई करने जा रहा था 400 155 मिलीमीटर हॉविट्जर गन्स। एक साल बाद 16 अप्रैल 1987 एक स्वीडिश रेडियो चैनल ने यह दावा किया कि Bofors कंपनी ने हमारे देश के टॉप नेताओं को घूस खिलाया था इस डील को पाने के लिए। फिर क्या था? फिर वही हुआ, विपक्ष ने इस पर जमकर हंगामा किया। मामला डिफेंस मिनिस्ट्री से जुड़ा हुआ था, जो कि उस समय संभाल रहे थे डिफेंस मिनिस्टर वीपी सिंह। उन्होंने अपना पल्ला झाड़ा इस पूरे मैटर से और इस्तीफा दे दिया। अब बात और बिगड़ी क्योंकि बात आई प्रधानमंत्री राजीव गांधी पर, और तब बहुत बुरी तरीके से जब हंगामा हुआ तो 6 अगस्त 1987 को पहली बार JPC यानी joint parliamentary committee बनाई गई। और इस एलिजेड स्कैम पर दो दशक से भी ज्यादा कानूनी जंग छिड़ी रही। कोर्ट्स इसमें इन्वॉल्व रहे, लेकिन हर कोर्ट ने एट द एंड लगभग सारे अक्यूज्ड को क्लीन चिट दिया। पर उस वक्त यानी एलिजेड Bofors स्कैंडल के टाइम पर पहली बार एग्जिस्टेंस में आई ये पार्लियामेंट्री कमेटी या JPC आगे चलकर एक रूलिंग party के लिए पनौती साबित हो गई। अब पता नहीं कि ये संयोग है या कोइंसिडेंस है, लेकिन JPC का जो फॉर्मुलेशन होता है उसके बाद जो जनरल इलेक्शन आते हैं उसमें रूलिंग party की हालत अक्सर टाइट हो जाती है। Adani मामले में JPC तो दूर की बात है, बीजेपी वैसे में भी कुछ भी नहीं कह रही है, एकदम साइलेंस मेंटेन की हुई है जहां तक Adani की बात है। और Congress लीडर्स आए दिन इस बात को उछालते रहते हैं कि कैसे Adani मामले पर उनकी मांग से ध्यान भटकाने के लिए नई-नई चीजों का आविष्कार हो रहा है, जैसे कि rahul gandhi का कैम्ब्रिज में जो स्पीच है जो भारत पर अपमान है, या अभी रिसेंटली जो डेफेमेशन केस हुआ इत्तेफाकन जिसके वजह से rahul gandhi की कुर्सी गई, एमपी की सीट गई पार्लियामेंट से।
कि ये ड्रामा हो रहा है क्योंकि rahul gandhi प्रधानमंत्री के दोस्त के कारनामों पर प्रधानमंत्री से जवाब मांग रहे हैं।
पवन खेरा जी आजकल तो Bofors के माफिक गोलाबारी कर रहे हैं। वैसे JPC की मांग पूरे होने की संभावना कम ही है, लेकिन तब भी Congress तो कोशिश वही करेगी। modani पर सवाल इतने खड़े करो कि पीएम शक के घेरे में आ जाए, और Adani से नजदीकी Modi मना तो नहीं कर सकते हैं। और Hindenburg रिपोर्ट के 70 दिन बाद भी Adani पर सवालों का पहाड़ तो अभी भी टूटे ही पड़ा है।
सबसे बड़ा सवाल, ये जो शेल कंपनीज हैं जो हजारों करोड़ रुपया हिंदुस्तान भेज रही हैं, ये किसकी हैं? इसमें किसका पैसा है? Adani जी डिफेंस इंडस्ट्री में काम करते हैं, डिफेंस इंडस्ट्री में काम करते हैं, और हिंदुस्तान की सरकार को यह भी नहीं मालूम कि Adani जी की शेल कंपनी है बाहर।
वैसे Adani पर डिफेंस सेक्टर से जुड़े ये एलिगेशंस तो राहुल ने 26 फरवरी को लगाए थे, पर अभी हाल ही में इस मामले पर इंडियन एक्सप्रेस ने भी एक बड़ा खुलासा किया। 16 मार्च को इंडियन एक्सप्रेस में छपी एक रिपोर्ट के according Elara India opportunities fund नामक एक मॉरिशस बेस्ड कंपनी का adani group के साथ इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री में एक बड़ी शेयर होल्डिंग है। लेकिन हमारे डिफेंस सेक्टर में जो पैसा लग रहा है, कौन लगा रहा है, पैसे का एग्जैक्ट सोर्स क्या है, ये बातें क्लियर नहीं है। और जब जब मॉरिशस का नाम आता है, साथ ही साथ Adani फैमिली का एक और पर्सन, उसका नाम एकदम बोल्ड लेटर्स में आजकल आने लगा है, जिसके बारे में हमें मालूम भी नहीं था, vinod adani. अब वैसे तो vinod adani gautam adani के बड़े भाई हैं, पर मजे की बात यह है कि Hindenburg रिपोर्ट के 400 पेज के अपने रिप्लाई में, अपने रिस्पॉन्स में adani group ने साफ तरीके से कह दिया था कि vinod adani भाई कोई मैनेजरियल पोस्ट होल्ड नहीं करते हैं, इनसे हमारा कोई डायरेक्ट नाता नहीं है, तो उनके इन्वेस्टमेंट्स, उनके एक्टिविटीज को Adani होल्डिंग से अलग देखा जाए, they are not one and the same. पर मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट के 13 मार्च को पब्लिश हुई एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट, जो कि एंडेवर ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट नामक एक मॉरिशस बेस्ड कंपनी के थ्रू अक्वायर किए गए थे, और इसी Endeavour trade and investment limited जिसके प्रमोटर कंपनी एक्रोपोलिस भी adani group की ही एक पार्ट है और उनके एक डायरेक्टर vinod adani ही हैं। यानी एक और जहाँ जनवरी तक adani group यह कह रहा था कि vinod adani का adani group में कोई मैनेजरियल होल्ड नहीं है, नो से, शायद इसलिए क्योंकि vinod adani पर Hindenburg रिपोर्ट में शेल कंपनीज बनाकर adani group की कंपनीज के लिए स्टॉक मैनिपुलेशन जैसे आरोप लगाए गए थे। अब यही vinod adani adani group के साथ मिलकर एसीसी और अंबुजा सीमेंट के कर्ता धर्ता बनते हुए निकले। Adani एंटरप्राइजेस के प्रमोटर ग्रुप का एक इंपॉर्टेंट पार्ट वो सडनली कैसे बन गए जब जनवरी में कोई नहीं थे? जनवरी से लेकर मार्च तक vinod adani को लेकर adani group ने
वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
हम्म, सोचिए सोचिए, अगर यही सारे सवाल एक JPC में पूछे जाएं तो यह देखना इंटरेस्टिंग होगा कि Adani group कैसे इन सवालों के जवाब देगी। वैसे इसके अलावा कई ऐसे सवाल और भी हैं जहां विपक्ष Adani group और साथ ही साथ बीजेपी की मुश्किलें बढ़ा सकता है, अगर JPC फॉर्म हो तभी। क्योंकि जब कमेटी बैठेगी और सवाल किए जाएंगे तब बहुत कुछ और भी सामने आएगा। लेकिन क्या JPC के बिना, सुप्रीम कोर्ट में कोई खुलासे के बिना, क्या Congress बीजेपी को घेराव में ले पाएगी? क्या ये एक साल 2024 इलेक्शन से पहले modani इलेक्शन का मेन मुद्दा बनेगा? अगर बाजी उल्टी होती, अगर बीजेपी विपक्ष में होता तो आंसर देना थोड़ा आसान होता, लेकिन Congress की कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी, जो उसकी अटैकिंग स्ट्रैटेजी है, इस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा और यह Congress का एक वीक, ट्रेडिशनल वीक पॉइंट रहा है। देखिए, मसाला बहुत है, आए दिन Adani पर आज भी नए नए खुलासे हो रहे हैं। Hindenburg को हुए 70 दिन हो चुके हैं। बीजेपी के समर्थक भी आज ये बात मान चुके हैं कि Hindenburg ने भारत पर नहीं Adani पर हमला किया था। अच्छा, एग्जाम्पल लेते हैं, पिछले 24 घंटे के हेडलाइंस हम टटोल के देख लेते हैं इसको रिकॉर्ड करने से पहले। स्क्रोल ने नए खुलासे किए, यह दावा किया है कि माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट जीतने के लिए दूसरी एक डमी कंपनी को खड़ा किया गया था, सारा सेटिंग था माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट जीतने के लिए। अब Adani को इसको आंसर देना पड़ेगा। उधर रॉयटर्स एक रिपोर्ट निकाल रही है जिसके वजह से Adani के स्टॉक प्राइसेस फिर से लुढ़के। इस बार यह दावा है कि सेबी अब Adani के ओवरसीज एंटिटीज पर छानबीन करने वाली है, माने वही Adani वाला जो लिंक है उसकी छानबीन हो सकती है। उधर इजराइल के फॉर्मर एम्बेसडर टू इंडिया को अब Adani के हाइफा पोर्ट का चेयरमैन बना दिया गया। नथिंग ऑफिशियल अबाउट इट। लेकिन टीएमसी के महुआ मोइत्रा ने हमाम में कौन क्या है इसके बारे में पॉलिटिकल टिप्पणी तो कर ही दी। एंड फाइनली मोदी जी खुद करप्शन और परिवारवाद के डेंजर्स के बारे में पूरे देश को बता रहे हैं, लेकिन Adani का नाम तक नहीं ले रहे हैं, वहां चू भी नहीं हो रही है। उस एक शब्द को म्यूट कर दिया गया है क्योंकि शायद वो भी जानते हैं कि पॉलिटिक्स की दुनिया में करीबी लोग ही गरीबी का कारण बनती है। लेकिन फैक्ट तो यही है कि JPC और नो JPC, सुप्रीम कोर्ट और नो सुप्रीम कोर्ट, Adani का मामला अभी भी गर्म है Hindenburg के 70 दिन बाद भी। लेकिन सवाल यह है कि क्या Congress इसे बीजेपी का Bofors बना पाएगी, पॉलिटिकली इसका फायदा उठा पाएगी? उसके लिए कांस्टेंट बमबारी की जरूरत है, जो कि फिलहाल rahul gandhi कर रहे हैं।
ये जो ये जो बीस हजार करोड़ रुपए Adani जी की शेल कंपनीज में हैं, ये किसके हैं?
लेकिन याद रखिए, Congress ने एक बार एक टाइम पे सूट बूट की सरकार पर भी बमबारी की थी, लेकिन अचानक उस स्लोगन को छोड़ दिया गया था, उस अटैक स्ट्रेटेजी को छोड़ दिया गया था। और साथ ही साथ ऑर्गेनाइजेशनली Congress अभी भी उतनी ही कमजोर है जितना पिछले 9 सालों में रही है। आने वाले एक साल में अगर Adani अपने सारे मुद्दे सुलटाकर बाउंस बैक नहीं करती है तो यह बिजनेस का मुद्दा एक सुलगता हुआ पॉलिटिकल मुद्दा बन सकता है और 2024 इलेक्शंस में अहम भूमिका निभा सकता है, अगर अगर इस मुद्दे को Congress अच्छे से भुना सके तो। 2024 में ठीक एक साल बाकी है, पिक्चर तो अभी शुरू हुई है मेरे दोस्त, आगे आगे अभी देखते हैं होता क्या है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Thanks to Kuku FM for making this very long episode possible. अगर आपको ये लंबा एपिसोड पसंद आया तो जरूर सब्सक्राइब करिए। इसी महीने हमें 3 मिलियन की देशभक्त फैमिली बनाने में हमारी मदद करिए। और इसी खुशी में Kuku FM भी आपके लिए एक ऑफर लाया है। अगर आप नीचे दिए गए लिंक से Kuku FM Download करते हैं and use code DB3M deshbhakt 3 million, तो आपको Kuku FM का फर्स्ट मंथ Subscription मिलता है only for rupees one instead of 99 rupees. Many thanks for watching. More episodes coming up.